नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। भारत की संसद में विचाराधीन आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर हम चर्चा करने वाले हैं, जो कि है भारतीय अंटार्कटिक बिल। भारत की संसद के लोकसभा द्वारा इस बिल को पारित किया जा चुका है और राज्यसभा के अंदर ये बिल लंबित है और इसके पारित होते ही यह एक कानून भारत के अंदर बन जाएगा। तो भारतीय अंटार्कटिक अधिनियम है क्या, इसके बारे में हम आज पूरी तरह से चर्चा करेंगे कि क्यों इस अधिनियम की, इस बिल की भारत को ज़रूरत पड़ी, क्यों भारत अंटार्कटिक के लिए एक कानून बना रहा है और देश के अंदर और साथ ही साथ पूरी दुनिया के अंदर अभी तक क्या-क्या कानून है अंटार्कटिक से संबंधित, तो उन सब के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक, जिससे कि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। और साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे कि हमारे सभी अपडेट्स आपको टाइम पर मिल जाएं। ये एक जीके या करंट अफेयर्स का किसी संबंधित कोई भी टॉपिक आप मान सकते हैं इसको, जो कि एक बहुत ही अपने आप में इम्पोर्टेंट विषय है। तो सबसे पहले चर्चा करते हैं कि अंटार्कटिक है क्या, कहाँ पर ये अंटार्कटिक होता है। अगर हम पृथ्वी का ग्लोब देखें तो हम भारत को यहाँ देख पाएंगे कि ये हमारा भारत है, और नीचे जाकर सबसे दक्षिण में अगर हम देखें तो यहाँ नीचे जाकर दक्षिणी, बिल्कुल दक्षिणी गोलार्ध जो है यहाँ पर, इसको जो है अंटार्कटिक क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, जो कि 60 डिग्री के बाद वाला एरिया पूरा कवर होता है। इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं कि ये क्या है, कैसा है। तो और अगर हम इस ग्लोब को पलट देते हैं पूरी तरह से, पीछे से अगर देखें तो अंटार्कटिक कुछ इस तरह से दिखाई देता है और ये पूरी तरह से ढका हुआ एरिया है और ये साउथ पोल यानी कि दक्षिणी ध्रुव के नाम से जाना जाता है। पूरा पश्चिम, पश्चिम दक्षिण, उत्तर दक्षिण की दिशाओं आपको ज्ञात होंगी कि ऊपर की तरफ नॉर्थ होता है, नीचे की तरफ साउथ होता है। तो ये साउथ पोल पर है भारत। पृथ्वी को अगर संरचना को देखा जाए तब ये साउथ पोल पर पृथ्वी के पड़ता है। आइए आगे चर्चा करते हैं इसके बारे में कि अंटार्कटिक महाद्वीप है क्या। तो अंटार्कटिक महाद्वीप पृथ्वी के दक्षिण में स्थित है, जैसा कि हमने अभी मैप में देखा। यह नो मैंस लैंड घोषित है। नो मैंस लैंड का अर्थ है कि यहाँ पर किसी भी देश का किसी भी प्रकार का कोई कब्जा या फिर किसी भी प्रकार का कोई अधिग्रहण नहीं है। ये पूरी तरह से मानवों से मुक्त एक जगह है जहाँ कोई भी देश किसी भी प्रकार का अपना दावा घोषित नहीं कर सकता है। ये किसी भी देश के टेरिटरी में नहीं आता है। यह एक no man no man's land घोषित है और यह महाद्वीप वैज्ञानिक अनुसंधानों के लिए ही समर्पित है कि यहाँ पर जो है सिर्फ वैज्ञानिकों द्वारा अनुसंधान यानी रिसर्च किया जाता है। इसके बाद आगे अगर चर्चा की जाए तो अंटार्कटिक संधि, अंटार्कटिक संधि क्या है? अभी हम भारत के बिल के या अधिनियम के बारे में बात नहीं कर रहे हैं जो विधेयक भारत की संसद में है। अभी हम एक अंटार्कटिक संधि की बात कर रहे हैं जो कि तमाम देशों के द्वारा अंटार्कटिक के इस्तेमाल, जो प्रयोग है अंटार्कटिक महाद्वीप का, उससे संबंधित है। तो 1 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ को 12 देशों ने मिलकर वॉशिंगटन में, अमेरिका के वॉशिंगटन में अंटार्कटिक संधि पर हस्ताक्षर, हस्ताक्षर किए। 1 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ को ये संधि अस्तित्व में आई और शुरुआत में इसमें 12 देश शामिल थे।
वर्तमान में इस संधि में, इस मतलब संधि जो है इसमें पूरे चौवन देश शामिल हो चुके हैं, जिसमें कि भारत भी एक देश है। और भारत ने 19 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को इस संधि पर हस्ताक्षर किए थे। ये संबंधी मूलतः, ये संधि जो है मूलतः संबंधित है कि अंटार्कटिक क्षेत्र की रक्षा किस प्रकार की जाए, किस तरह से उस क्षेत्र को, पर्यावरण को वहाँ बचाया जा सके, क्योंकि वहाँ उम्मीद ऐसी जताई जाती है कि उस क्षेत्र में बाहर हमारी पृथ्वी की संरचना, इसके इतिहास से संबंधित बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्य मिल सकते हैं। इसीलिए सभी देशों को वहाँ पर वैज्ञानिक अनुसंधान करने की अनुमति प्रदान की गई है, क्योंकि पूरा एरिया वो बर्फ़ से कवर्ड रहे और पूरी तरह से वहाँ हो सकता है कि नीचे कुछ चीज़ें सुरक्षित बची हों जो कि धीरे धीरे मिलनी शुरू हों, ऐसा अनुमान वैज्ञानिकों के द्वारा लगाया जाता है। तो भारत ने 19 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को इस संधि पर हस्ताक्षर किए थे। इस संधि में प्रावधान किया गया कि दुनिया के तमाम देश आपस में सहयोग के साथ शांतिपूर्ण ढंग से शोध करेंगे अंटार्कटिक में, और लेकिन वहाँ कोई सैन्य गतिविधि नहीं होगी, कोई भी मिलिट्री ऑपरेशंस वहाँ पर नहीं होंगे। जो भी देश इसमें शामिल होगा अपने देश में अंटार्कटिक की सुरक्षा जिम्मेदारी के लिए एक कानून पारित करेगा। मतलब ये संधि के साथ साथ जो भी देश इस संधि के साथ शामिल होगा अंटार्कटिक संधि में, उसको अपने देश के अंदर भी एक कानून पारित करना होगा, कानून बनाना होगा कि वो अंटार्कटिक की रक्षा के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। अंटार्कटिक संधि की जो विशेषता है, ये हम सिर्फ अंटार्कटिक संधि की बात कर रहे हैं जिस पर शुरुआत में बारह देशों ने चर्चा की थी और भारत भी उस संधि का एक सदस्य है। अभी हम भारत की संधि की, भारत की जो अधिनियम है उसकी चर्चा नहीं कर रहे, आगे उसकी चर्चा हम करेंगे। अंटार्कटिक संधि की जो विशेषताएं हैं उसमें पहली है नो मिलिट्री यूज़, कोई सेना के इस्तेमाल वहाँ नहीं किया जाएगा। फ्रीडम ऑफ साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन, मतलब जो साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन है, वैज्ञानिक रिसर्च जो होगी उसकी पूरी तरह से वहाँ पर फ्रीडम, स्वतंत्रता प्रदान की जाएगी। स्वतंत्रता पूर्वक वैज्ञानिक कहीं भी वहाँ पर अनुसंधान कर सकते हैं। Free exchange of scientific plans and data, जो भी वहाँ से संबंधित, अंटार्कटिक से संबंधित साइंटिफिक प्लान हैं वैज्ञानिकों के और जो उनका, उनके द्वारा डेटा संग्रहित किया गया है, एकत्रित किया गया है, उसको एक दूसरे के साथ वो एक्सचेंज कर सकते हैं। यहाँ तक कि अलग-अलग देश भी एक दूसरे के साथ एक्सचेंज कर सकते हैं। नो टेरिटोरियल होल्ड, अगला जो पॉइंट है वो है नो टेरिटोरियल होल्ड, मतलब कोई भी देश इस पर अपना अधिकार नहीं जता सकता, ये सभी देशों के लिए खुला रहेगा। न्यूक्लियर फ्री जोन, किसी भी तरह के न्यूक्लियर हथियारों का प्रयोग या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर्स का प्रयोग या फिर किसी भी तरह के न्यूक्लियर जो वेस्ट होता है उसकी डंपिंग आदि जितनी भी न्यूक्लियर से संबंधित चीज़ें हैं वो पूरी तरह से वहाँ पर इस्तेमाल नहीं की जा सकती, उनसे ये एरिया फ्री रहेगा और हर देश का ये कर्तव्य है कि वहाँ पर जो रेडियोधर्मी पदार्थ हैं वहाँ उसका उपयोग ना किया जाए। No commercial use of ocean, मतलब अंटार्कटिक का जो समुद्र है, जो वहाँ का महासागर है, उसका कमर्शियल यानी कि व्यावसायिक प्रयोग बिल्कुल नहीं किया जाएगा। व्यावसायिक प्रयोग से यहाँ अर्थ है कि वहाँ पर यदि किसी प्रकार का कोई खनिज संपदा या फिर तेल, नेचुरल गैस आदि अगर कोई चीज़ मिलती है या मछली पकड़ना है वहाँ की, ये सारी चीज़ें वहाँ प्रतिबंधित हैं। किसी भी तरह का कॉमर्शियल यूज़, व्यावसायिक यूज़ वहाँ के समुद्र का नहीं किया जाएगा। All research stations open to other nations for inspection, मतलब कोई भी देश कभी भी किसी दूसरे देश के रिसर्च स्टेशन में जाकर उसका इंस्पेक्शन कर सकता है, वहाँ की जानकारी हासिल कर सकता है। जैसे कि भारत और चीन एक दूसरे के प्रतिद्वंदी हैं और साथ ही साथ अमेरिका और रूस एक दूसरे के प्रतिद्वंदी हैं, लेकिन अगर ये अंटार्कटिक में एक दूसरे के स्टेशन में जाकर एक दूसरे की जानकारी साझा करना चाहें तो उसके लिए कोई भी प्रतिबंध नहीं होगा, ये आसानी से जाकर ऐसा कर सकते हैं। आगे चर्चा करते हैं national laws applied to citizens not to area. मतलब यहाँ तात्पर्य ये है कि यदि कोई भी किसी प्रकार की कोई समस्या वहाँ उत्पन्न होती है लोगों के द्वारा या किसी भी प्रकार का कोई क्राइम किया जाता है, वैज्ञानिकों के आपसी मतभेद होता है या कुछ भी होता है, तो जो भी वहाँ के लोग हैं, जिस भी देश का कोई वैज्ञानिक है या कोई भी वहाँ पर रह रहा है, तो उस व्यक्ति पर उस देश के जो कानून हैं वो लागू होंगे, लेकिन जो क्षेत्र है अंटार्कटिक में जगह जो है, जो है उस पर उस देश का कानून कोई भी लागू नहीं होगा। क्षेत्र विशेष पर कानून लागू नहीं होगा, सिर्फ अपने देश के लोगों पर ये कानून लागू होगा। Treaty may be modified at any time with the agreement of treaty nations. जितने देश इसके अंदर सम्मिलित हैं उनकी सहमति से ये इस ट्रीटी को कभी भी मॉडिफाई मतलब इसको चेंज किया जा सकता है। अगर किसी प्रकार का इस संधि के अंदर कोई परिवर्तन करना है तो वो आसानी से सभी देशों की सहमति से, रजामंदी से ऐसा किया जा सकता है। All treaty nations to ensure no one carries out act against the treaty, मतलब जितने भी संधि करने वाले देश हैं उन सबको एक दूसरे की नज़र रखनी है, उन सबको एक दूसरे के प्रति जवाबदेह रहना है कि कोई भी देश इस ये जो संधि है इसके विरुद्ध कोई कार्य ना करे। ये भी इसकी सुरक्षा भी, संधि की सुरक्षा भी सभी देशों की जिम्मेदारी है। अब चर्चा करते हैं हमारे भारत के बारे में कि अंटार्कटिक में भारत की किस प्रकार की भागीदारी है और भारत अब तक अंटार्कटिक में क्या-क्या कर चुका है। तो 19 अगस्त 1983 को भारत अंटार्कटिक संधि में शामिल हुआ था। साथ ही भारत अब तक 40 मानव मिशन अंटार्कटिक में भेज चुका है। 40 मानव मिशन से यहाँ तात्पर्य है कि 40 बार भारत अपने वैज्ञानिकों को किस अंटार्कटिक में भेज चुका है। भारत के जो वैज्ञानिक हैं वो भी अंटार्कटिक में रिसर्च का काम करते हैं और भारत के तीन अनुसंधान संस्थान अंटार्कटिक में हैं। कौन-कौन से हैं वो? पहला, उसका पहले का नाम है मैत्री, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी चौरासी के बीच हुई थी जब हमने इस संधि पर हस्ताक्षर किए थे।
दूसरा है दक्षिण गंगोत्री, जो कि उन्नीस सौ नवासी में अस्तित्व में आया था, और साथ ही एक है भारती, जो कि नवीनतम भारत का वहाँ पर रिसर्च स्टेशन है, जो कि 2013 में वहाँ बना था। मैत्री, दक्षिण गंगोत्री और भारती, ये तीनों रिसर्च स्टेशन भारत के अंटार्कटिक क्षेत्र में मौजूद हैं, जिसमें कि मैत्री पहला वाला और भारती 2013 वाला जो तीसरे नंबर पर है, ये दोनों अभी भी कार्य कर रहे हैं, लेकिन दक्षिण गंगोत्री अभी कार्य नहीं कर रहा है। जो अभी करंट में वर्किंग कंडीशन में है वो मैत्री और भारती हैं। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। अब चर्चा करते हैं भारतीय अंटार्कटिक विधेयक 2022, जो कि हमारी संसद के द्वारा पारित किया जाना है, जो कि एक अधिनियम बन जाएगा पारित होने के बाद। जैसा कि सभी लोगों को जानकारी होगी कि भारत की संसद के अंदर कोई भी विधेयक या बिल पेश किया जाता है, उस पर लोकसभा के अंदर और राज्यसभा के अंदर दोनों के अंदर चर्चा होती है, और चर्चा होने के बाद अगर यह दोनों सदनों द्वारा वो पारित कर दिया जाता है, फिर राष्ट्रपति की सहमति के लिए उस विधेयक को भेजा जाता है। और जब राष्ट्रपति किसी विधेयक पर हस्ताक्षर करके अपनी स्वीकृति जाहिर कर देते हैं, फिर वो एक अधिनियम या फिर कानून बन जाता है। इसकी जानकारी हमने पूरी की पूरी अपने इंडियन पॉलिटी सीरीज़ के अंदर प्लेलिस्ट के अंदर दे रखी है, अगर आप चाहें तो इसका भी लाभ उठा सकते हैं। तो इस हमारा जो बिल अभी लोकसभा के द्वारा पारित हुआ है, इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, आइए एक बार चर्चा करते हैं। यह विधेयक अंटार्कटिक में भारतीय अभियान के विस्तार को या किसी अन्य पार्टी या प्राधिकरण की लिखित अनुमति या परमिट के बिना किसी गतिविधि को अंजाम देने से प्रतिबंधित करता है। इस पूरे पॉइंट का सीधा तात्पर्य ये है कि यदि कोई व्यक्ति, कोई वैज्ञानिक या फिर किसी भी प्रकार की कोई पार्टी हो, कोई प्राधिकरण हो या कोई अन्य व्यक्ति हो भारत से संबंधित जो कि अंटार्कटिक में जाना चाहता है, तो उसको भारत के अनुमति अनुमति लेना अनिवार्य है, बिना अनुमति के वहाँ वो नहीं जा सकता है। दूसरा है, ये भविष्य की संभावनाओं को, ये पहला पॉइंट जो है ये भविष्य की संभावनाओं को खोल देता है कि क्या मानव, मानवों का जाना वहाँ पर आगे पॉसिबल है, क्योंकि इसके अंदर अन्य पार्टी और प्राधिकरण सभी लोग सम्मिलित किए गए हैं कि आगे अगर यदि किसी तरह का परिवर्तन होता है, वह मानवों को जाने की वहाँ पर अनुमति मिलती है, तो भारत के लोग भी वहाँ पर अनुमति के द्वारा जा सकते हैं। केंद्र सरकार द्वारा नामित अधिकारी को एक निरीक्षक के रूप में अंटार्कटिक में निरीक्षण करने के लिए निरीक्षण दल का गठन करने से संबंध में इस बिल में प्रावधान किए गए हैं कि अंटार्कटिक में जो गतिविधियां होती हैं, हमारे वैज्ञानिक जो रिसर्च करते हैं, उनके निरीक्षण से संबंधित एक अधिकारी को नामित नॉमिनेट किया जाएगा भारत सरकार के द्वारा। आगे जो है अंटार्कटिक निधि यानी कि अंटार्कटिक फंड के नाम से एक कोष का गठन किया जाएगा, एक फंड का गठन किया जाएगा, जिसे अंटार्कटिक अनुसंधान कार्य और अंटार्कटिक पर्यावरण की सुरक्षा के लिए खर्च किया जाएगा, जिससे कि वहाँ का पर्यावरण आदि सभी चीज़ें सुरक्षित रहें और हमारे देश के जो वहाँ पर अनुसंधान कार्य चल रहे हैं उनका पूरी तरह से खर्चा वहन किया जा सके। और इसका जो अगला पॉइंट है वो है अंटार्कटिक से संबंधित मामलों में नामित अदालतें और उनके अधिकार क्षेत्र के संबंध में भी प्रावधान करता है कि भारत के, भारत से संबंधित जितने भी मुद्दे होंगे वो सारे के सारे मुद्दे भारत की अदालतों में ही सुलझाए जाएंगे, ऐसा ये प्रावधान करता है। उम्मीद है आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। तो साथियों, ये हमने चर्चा की भारत के संसद के अंदर चल रहे एक लंबित मुद्दे, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स का क्वेश्चन बन सकता है और साथ ही साथ जीके की तो ये इंपॉर्टेंट एक घटना है ही। हमने जाना इसकी पृष्ठभूमि इतिहास के बारे में और साथ ही इसमें आगे क्या कार्य हो रहे हैं, पूरी तरह से जो काम की जानकारी है वो हमने इसमें डिटेल में समाहित करने की कोशिश की। आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मनोबल बढ़ाई बढ़ाइए और साथ ही जिससे कि ज्ञानवर्धक जानकारी आपको आगे और ज़्यादा मिल सके और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों साथियों के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि हम एक जागरूकता फैलाने का जो प्रयास कर रहे हैं उसमें हमें थोड़ी सी सफलता मिले और आप भी उस सफलता के भागीदार बने। मिलेंगे अगले किसी सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।